मुदिता की बात हम लोग कर रहे थे प्रसन्न रहने के लिए कि हम लोगों को प्रसन्नतापूर्वक अगर हम लोग प्रयास करें, व्यक्ति प्रयास करे हमेशा प्रसन्न रहने के लिए, देखिए प्रसन्न रहना इतना आसान नहीं है। इसीलिए तो योग दर्शन में प्रारंभ में आप लोगों को क्या बताया था, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरि ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह। यानी आपको क्या है, सबसे पहले आ, सत्य, सत्य बोलना पड़ेगा, अहिंसावादी होना पड़ेगा, अस्तेय चोरी नहीं करना पड़ेगा, ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ेगा, अपरिग्रह जरूरी से अधिक वस्तुओं का संग्रह नहीं करना होगा। उसके पश्चात क्या था, शौच, स्वच्छता, संतोष, संतोष जान ही रहे हैं, सेटिस्फैक्शन, तप, राग द्वेष सब हर एक परिस्थितियों में एक रहना, द्वेष से बचना, और फिर क्या था, शौच, संतोष, तप, स्वाध्यायेश्वर प्रणिधान, स्वाध्याय करना पड़ेगा। यानी समस्त संसार के गतिविधियों से निरंतर आपको परिचित होते रहना पड़ेगा। जब ऐसे सारे भाव आपके अंदर हो जाएगा, इस प्रकार की भावनाएं आप में बन जाएगी, आपके अंदर रहेगी, तब क्या होगा कि आप लोग प्रसन्न रह पाएंगे। नहीं तो देख लीजिए, और आप लोग भी जानते हैं, सबका अनुभव है, व्यक्ति दूसरों से झूठ बोल सकता है, स्वयं से नहीं। मैं बार बार कहता हूँ। तो योग दर्शन इतना आसान भी नहीं है, लेकिन हाँ, अगर आप योग दर्शन के रास्ते पे चलते हैं, दुनिया योग के मार्ग पे अगर चले, अपनी भावनाओं को, अपनी प्रवृत्तियों पे, अपनी कामनाओं पे अनावश्यक अगर जो भाव उत्पन्न होता है, जिसके कारण से व्यक्ति अपराध की दुनिया में कदम रखता है। हर बड़े से बड़ा अपराधी ज़्यादातर या तो राग से, यानी भोगने के लिए मौज मस्ती करनी, द्वेष से, जलनवश, क्रोध के कारण लिया गया फैसला, उसके बाद मोह, मोह ममता जैसे महाभारत का मोह हो जाता है आपको। महाभारत का पिता धृतराष्ट्र, दुर्योधन, उसकी छोड़िए ना, सामान्य व्यवहार में भी अगर किसी वस्तु के प्रति मोह हो जाएगा, अपराधी बन जाएंगे आप। मोह नहीं रखना चाहिए, इवन अपने शरीर का मोह मत रखिए आप। मौज मस्ती कीजिए, आनंद कीजिए, स्वस्थ रहे, स्वस्थ रहना ही तो सबसे बड़ा आनंद है, लेकिन मोह मत रखिए, शरीर लेकर नहीं जाएंगे आप कहीं, शरीर का कोई भरोसा नहीं है, लेकिन हिम्मत रखिए, जीवन जिए, सौ वर्ष जीने की हिम्मत। वेद में कहा गया है, कुर्वन्नवेह कर्माणि जिजी विशेषतम समा, कर्म करते हुए सौ वर्ष तक जीने की इच्छा करिए, तो ऐसा बनिए। उसके बाद क्या है आपका, उपेक्षा। मुदिता के बाद क्या था, मित्रता, दया, करुणा, मुदिता यानी प्रसन्न रहना, उपेक्षा। उपेक्षा क्या है, देखिए, उपेक्षा यानी कि उदासीन हो जाना। उपेक्षा करने पर भी कई बार अपराधी हो जाते हैं, तो ये उल्टे अर्थ में आप मत लिखिए उपेक्षा। उपेक्षा मीन्स ये नहीं कि पिताश्री आपको आवाज़ दे रहे हैं, कुछ आ, आ, उपेक्षा, अध्यापक कुछ कर रहा है उपेक्षा कर दीजिए, पुलिस वाले आप जा रहे हैं सड़क पे हाथ दे रहा है उपेक्षा, बाप बाहर में जाओ, ये सब नहीं है उपेक्षा। उपेक्षा मीन्स उदासीन। किससे उदासीन? तो योग दर्शन का पहला सूत्र याद रखिए। पहला सूत्र मीन्स जो योग दर्शन से संबंधित है, योगस्य चित्त वृत्ति निरोधा। चित्त की वृत्तियों को नियंत्रित कीजिए। आपकी जो भावनाएं हैं, आपकी जो कामनाएं हैं, जिसके कारण आपके मन में अपराध जैसी प्रवृत्ति आती है, राग आता है, द्वेष आता है, गुस्सा आता है, उसको याद रखिए, उसके प्रति उदासीन बनिए। कई बार क्या होता है कि आ, किसी से आ, क्या कहते हैं, अनजाने में भी अपराध हो जाता है। आपके प्रति अपराध हो गया, कोई आपके प्रति मिस्टेक हो गई, गलती हो गई, कुछ उच्चारण गलत कर दिया आपके प्रति, तो कई बार उदासीन बन जाइए, नहीं तो जीवन जी नहीं पाइएगा। आप लोग देखते हैं कि कई बार क्या होता है, आप आ, <laughs> एक चीज़ याद आया, आप सब तो मुंगेर से हैं, मुंगेर बंदूक के लिए प्रसिद्ध है। हो सकता है भाई सब लोग मुंगेर वाले, जैसे जिसके यहाँ जो चीज़ प्रसिद्ध होता है सब लोग बंदूक रखते हों या रखें, अच्छी बात है भाई, रखो शान शौकत के लिए। लेकिन क्या हुआ, किसी घर में मान लिया आपने पानी मांगा अपने छोटे भाई से, भाई पानी लाओ, भाई ने कहा मैं नहीं दूंगा पानी, आपको आया गुस्सा, उठाया ले भाई ठा, ये सब नहीं है। और आता है या नहीं, कई बार सड़क चल रहे, कार कोई आकर के टकराया भी नहीं, आपने शीशा डाउन किया, ले। रोड रेज केसेस ऐसे ही तो होते हैं, क्योंकि हम कुछ चीज़ें नेग्लेक्ट कर नहीं पाते हैं। अरे ठीक है, हाँ जहाँ करना होता है वहाँ नहीं करते हैं। जैसे कोई व्यक्ति किसी को प्रताड़ित कर रहा हो, पीट रहा हो किसी की, इवन आजकल तो महिलाओं के साथ छेड़खानी को भी लोग देखकर वीडियो बनाते हैं, बचाते नहीं हैं। अरे स्वयं साहस नहीं है, पुलिस को कॉल कर दीजिए, आसपास शोर करके लोगों को हल्ला करके बुला दीजिए, वहाँ उदासीन बन जाएंगे आप, वहाँ पे आप लोग उपेक्षा कर देते हैं। लेकिन जब बात स्वयं की आती है तो उपेक्षा नहीं करते हैं। तो इसलिए उदासीन बनिए जीवन में, कुछ कुछ अपराध इससे भी कम हो जाएंगे। ऐसा नहीं कि पूरी दुनिया आपके साथ अच्छा व्यवहार करेगी, नहीं, कहीं ना कहीं आप समाज में, आपके परिवार में ही ऐसे लोग होते हैं, चार लोगों के परिवार में होते हैं कि कोई लोग आपकी रिस्पेक्ट करते ही नहीं है। बहुत सारे परेशान होंगे, याद आ रहा होगा आप सबको। कुछ लोग आपके घर में भी होंगे, आपकी इज्जत ही नहीं करते हैं, बस आपको देखते मन करता है। स्पेशली कुछ रिश्तेदार होते हैं, ज़्यादातर तो जैसे रिश्तेदारों में, जैसे किसी की बुआ, किसी का फूफा, किसी के मौसा जी, मतलब ये सब रिश्ते नाते ऐसे हैं ना, मतलब उनमें एक दो ऐसे होते ही हैं ना कि जैसे मम्मी अगर फ़ोन कर दे ना कि बेटा वो मौसा जी आए हैं, बेटा वो फूफा जी आए हैं, बेटा वो बुआ आई है तुम्हारी वहाँ वाली, मिठाई मन, तो कईयों का तो मन करता है कि मिठाई छोड़ जहर ले चलूँ घर पे। आता है ना गुस्सा, क्यों? क्योंकि उनकी कुछ बातें ऐसी होती है जो आप बर्दाश्त नहीं कर पाते हो, सह नहीं पाते हो, वो क्षमता नहीं होती आप में। लेकिन वही आपका कोई भाई होता है उसको भी वैसे करते हैं, वो मस्त में मस्त मौला, कोई फर्क नहीं पड़ा, बुआ ने बोल दिया बोल दिया, क्यों उदासीन है। कई बार अध्यापक गुस्से बस आपकी भलाई के लिए ही कुछ बोले, कई लोग तो सह नहीं पाते हैं, पीट देते हैं, बहुत ऐसे केसेज आते हैं, पता नहीं हम तो बचे हुए हैं अब तक। तो ये सब भाव क्यों है? अगर उदासीन नहीं होंगे तो सोच लो क्या होगा। अगर दुनिया आँख के बदले आँख निकालने लग जाए तो सारी दुनिया अंधी नहीं हो जाएगी। तो ये जो भाव है ये आपराधिक प्रवृत्ति से बचने का सबसे बड़ा साधन है, उदासीन हो जाना, उपेक्षा। उसके बाद है आपका भावना। और ये सारे जो चल रहे हैं ना पांचों, इससे क्या चित्त प्रसादन कहा गया है योग दर्शन में। चित्त प्रसादन क्या है? आपका चित्त, वही चित्त जिसमें सारी अनुभूतियाँ संचित होती है, प्रसादन यानी प्रसन्न रहेगा। और जिसका चित्त ही प्रसन्न हो, जिसका मन ही वो अलख निरंजन हो, अब बम बम भोले मस्ती में रहने वाला, तो उसको काहे को अपराध करेगा, वो क्यों अपराध करेगा? तो इसीलिए कहा गया है। अब लास्ट वाला क्या है? भाव। अब भावना, कौन सी भावना? तो इसमें क्या है? सुख दुख पुण्य अपुण्य विषयानाम भावना तश भावना तश्चित्त प्रसादनम। पूरे सूत्र क्या था ये? मैत्री करुणा मुदितोपेक्षा नाम सुख दुख पुण्य पुण्य विषयानाम भावना तश्चित्त प्रसादनम। यानी कि मैत्री, करुणा, मुदिता, उपेक्षा यानी उदासीनता और भावना, इन सबको मैत्री यानी मित्रता। यानी देखिए सामान्य रूप से अगर आप लोग प्रश्नों को पुटअप करते हैं तो आप पांच कारण भी लिख सकते हैं कि योग दर्शन जिन, ये केवल अपराध के लिए ही नहीं है, परिवार में अगर आपको एकता रखना, समरसता रखना है, कोई परिवार की बात है, समरसता रखना, समाज में एकता रखना है, तब भी ये पांचों पॉइंट फिट होगा वहाँ पे। अगर आपको व्यवहार में स्वयं के लिए भी, जो कहते हैं ना पर्सनालिटी डेवलपमेंट, बड़े-बड़े कोर्स करते हैं लोग, आप किसी भी पद पे रहिए, अपनी अगर अपना आपका व्यक्तित्व बनाना, मैत्री कीजिए, मित्रता कीजिए। अरे ज़रूरी नहीं है, वो कहते हैं ना कि अगर अपने जैसा इंसान ढूंढेंगे ना तो पूरी दुनिया में आप अकेले रह जाएंगे।
यहाँ तो मन, तीन गुण ही है, प्रकृति के ही तीन गुण है, सत्व, रजस और तमस। और इन तीनों गुणों के कारण हर व्यक्ति का स्वभाव अलग-अलग होता है। और जब स्वभाव अलग होता है तो सोच सकते हैं कि एक जैसा तो हम लोग कोई फैक्ट्री के बने हुए रोबोट तो है नहीं, इस सब में जो मतलब सीढ़ी लग गई वैसे हम लोग कार्य करेंगे। अरे सबकी अपनी अपनी प्रवृत्ति होती है, सबका अपना अपना इन्वायरमेंट होता है। तो इसीलिए मैत्री कीजिए, मित्रता कीजिए, बस आनंद ही आनंद आएगा, कोई अपराध नहीं होंगे। और ना ही बाह्य अपराध को छोड़िए, आंतरिक यानी कि राग, द्वेष, क्रोध, मोह, लोभ ये भी नहीं होगा। कई बार देखते हैं ना मित्रता के मित्र मित्र के लिए जान दे देता है। स्पेशली स्कूल फ्रेंड्स are सबसे अच्छे होते हैं, वो बेस्ट होते हैं, सुपर, कुछ भी कर सकते हैं दोस्त के लिए। कहो तो टीचर को छोड़ो, अगर उनको तो अगर ये ना बताए, कई तो इतने होते हैं एकदम वफादार मित्र एकदम स्कूल टाइम में स्पेशली, उनको अगर कहेगा ना कि तुझे मेरे पिताजी को ही पीटना है, उसके लिए भी तैयार हो जाते हैं, बस तू एक बार कह दे भाई। तो ये मैत्री की ताकत होती है, मित्रता की। तो ये मैत्री भाव सब में होना चाहिए। इवन आप लोग देखते हैं कि पिता और पुत्र में स्पेशली किशोरावस्था में जब जवान होते हैं बच्चे, उस टाइम माता पिता में भी लड़ाई हो जाती है, एक दूसरे से मतलब तनातनी रहती है। लेकिन हमारे यहाँ क्या कहा गया है शास्त्रों में, आपको पता है? शास्त्रों में कहा गया है प्राप्ते षोडशे वर्षे पिता मित्रवत आचरित। या जब संतान सोलह वर्ष की हो जाए तब जो पिता हैं, यानी जो पिता माता पिता हैं, उनको मित्र की तरह आचरण करना चाहिए। और जब मित्र की तरह आचरण कर, आज आपको पता है एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, काउंसलर नाम का एक पोस्ट आया, काउंसलर, आ, उसको क्या कहते हैं काउंसलर को हिंदी में आ, मुझे शब्द याद नहीं आ रहा है, काउंसलर, काउंसलिंग करना किसी की, हमारे ज़माने में तो होता नहीं था। हम लोग तो अपनी समस्या मम्मी से नहीं पटती थी, पापा से, पापा से नहीं पटती तो दादा से, दादा से नहीं पटती थी दादी, दादी से नहीं तो चाची से, चाची से नहीं चाचा से नहीं बड़े भाई से नहीं तो दोस्त से, मतलब हम अपनी काउंसलिंग अपने लोगों से करवाते थे। लेकिन आज देखिए आप कि हम मैत्र भाव, सख्य भाव, सखा भाव इतना कम हो गया है कि बच्चे अपनी समस्याएं अपने माँ बाप से नहीं कहते। स्कूल में काउंसलर की पोस्ट आई है, उनसे बताते हैं मेरी ये समस्याएं हैं। सोचिए कितनी कमी हो गई है। इवन आप लोग वैष्णव संप्रदाय जो है ना, हमारे यहाँ भक्ति के बहुत सारे शाखा है, वैष्णव वैष्णव में तो सख्य भाव सबसे ज़्यादा सुदामा कृष्ण का, यानी ईश्वर को मित्र भाव से, सख्य भाव से पूजेंगे, भक्ति का एक भाव ये भी है।
जल्दी ईश्वर मिलेगा। तो यानी कि संसार में अपराध हो गया या जो दुर्मनस्य है, दुर्भाव है, एकता नहीं है, इन सब चीज़ों के पीछे मैत्री भाव बहुत आवश्यक है। अगर मित्रता आप रखेंगे अपने स्वयं से, अपने परिवार से, अपने संतानों से, अपने रिलेटिव से, अपने सहकर्मियों से, अपने गांव के लोगों से, तो संसार में कुछ मतलब समझ लीजिए कितना राम राज्य इसी को तो कहते होंगे शायद। देखिए कोई धार्मिक भाव मैंने नहीं कहा, राम राज्य का अभिप्राय हमारे यहाँ माना जाता है जहाँ कोई अपराध ना हो, सब मौज मस्ती से रहते हो, इसलिए मैंने ये शब्द कहा। इसको विद्यार्थी जो भी सुने इसको इस अर्थ में ना ले कि राम राज्य लो भैया ये राम राज्य की बात कर, नहीं, मैंने केवल यहाँ सख्य भाव की किया कि सब जगह बहुत अच्छा वातावरण हो जाएगा। मैत्री के बाद क्या था आपका? दया। दया, दया करना क्या है? अरे देखिए, दया का मतलब है कि अगर किसी से कोई गलती हो जाए दया कीजिए, या गलती ही नहीं, देखिए समाज में आर्थिक विभाजन बहुत ज़्यादा है, विभेद, विभाजन करो, विभेद कह सकते हैं, भेदभाव। किसी के पास कोई पैदा होते ही करोड़पति है, कोई बेचारा पैदा होता है उसके पहनने के लिए उसका कच्छा तक नहीं है, शाम को दूध पीने के लिए उसके मम्मी उसके पास वो साधन उपलब्ध नहीं, अनाथ है, क्या जीने सांस लेने तक की भी समझ लीजिए कि उसके पास कुछ नहीं है, ऐसे भी लोग होते हैं। तो अगर दया भाव रहे आपके पास, अगर अमीर व्यक्ति गरीबों की सहायता करे, गरीब वो ऐसे नहीं जो नहीं कर्म नहीं करते, उनसे मैं गरीब नहीं मानता, मैं व्यक्तिगत रूप से, अगर आप में सामर्थ्य है कर्म कीजिए उतना, उसके बाद भी अगर कोई गरीब व्यक्ति है, जैसे अभी है, अभी संकट काल है कोरोना वाला, तो अभी सभी व्यक्ति, कुछ मजदूर वर्ग हैं जो डेली दिहाड़ी वाले हैं, तो ऐसे लोगों की अगर जो समर्थ लोग हैं, अगर कम से कम उनको भोजन में भी हेल्प कर देंगे आप लोग, तो क्या उनके मन में भाव आएगा चोरी का? क्या उनके मन में दुर्भावना आएगी? और नहीं तो आपको दुआएं देंगे। तो ये आपके करुणा होनी चाहिए। इसी प्रकार से मान लिया जाए कि दो बच्चे हैं, कोई अमीर है कोई गरीब है, मैं ये नहीं कहता देखिए कि आप अमीर हैं तो आप अपने भोग विलास उपयोग मत कीजिए, कीजिए, सबको करना चाहिए, आपका समर्थ है, आपका कर्म, आपका कर्म फल है। लेकिन अगर कोई आपका साथी अगर बेचारा असमर्थ है कॉपी किताब में खरीदने में, कभी बेचारे खाना नहीं खाता है, मत खिलाइए यार, आप रोज़ मत खिलाओ, लेकिन कम से कम इतना तो साथ कर सकते हैं उसे कि भूखा ना रहे, भरपेट मत खिलाइए। एक रोटी ही अगर मिल करके चार समर्थ साथी किसी गरीब साथी के लिए रोज़ एक रोटी ही लाएंगे तो बेचारा खाना खा लेगा। तो ये जो भाव है करुणा की, ये भाव इंसानों में अगर हो तो ये जो भेद है ना, बड़ों का, छोटों का, ऊंच नीच का, ये भेद स्वयं मिट जाएगा। और ये अपराध को मिटाने का, संसार में अनेकता को मिटाने का, परिवार में, समाज में समरसता भरने का सबसे बड़ा साधन बन सकता है। उसके बाद क्या है आपका? मुदिता। मुदिता आपको बताएं, प्रसन्न रहना, प्रसन्न रहिए। वैसे हकीकत है कि आप दुश्मनों के लिए सबसे बड़ी सजा होती है कि सामने वाला प्रसन्न है, और प्रसन्न रहेंगे ना आप लोग, कोई कष्ट नहीं आएगा। कई कुछ व्यक्ति तो प्रसन्न रहना ही नहीं चाहते, सब सुख साधन है, रोते रहेंगे। ऐसे के लिए हमारे अपने व्यवहारिक जीवन में रोतू राम कहते हैं, रो रहे हैं, अरे यार ठीक है आपके पास साधन कम है, लेकिन क्यों रोते हैं? देखिए क्यों मैं कह रहा हूँ, योग दर्शन शुरू से लेकर चलना पड़ेगा। क्यों? क्यों या तो झूठ बोलते हैं, या तो हिंसा करते हैं, या तो चोरी करते हैं, या तो उनमें संतोष नहीं है, या तो उनमें किसी के प्रति राग है, या किसी के प्रति द्वेष है, कोई ना कोई तो भाव है उनमें, तभी तो प्रसन्न ही नहीं रहते। अरे जब आप प्रसन्न रहेंगे तो दुनिया, मतलब आप दुनिया में प्रसन्न जो रहने वाले व्यक्तियों की अलग ही सत्ता रहती है कि ना किसी से राग, ना कि, है ना, कबरा के वो है ना दोहा कबीरदास की, कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। ऐसे प्रसन्न रहिए, क्या किसी से लेना देना, मौज कीजिए। ऐसा भाव रहेगा, अपराध होगा, परिवार में क्लेश होगा, जलन होगा, नहीं, सब प्रसन्न रहेंगे। उसके बाद क्या है आपका? मैत्री, करुणा, मुदिता। मुदिता के बाद है उपेक्षा। उपेक्षा क्या बताया? उदासीन रहना। कुछ मामलों में व्यक्ति को उदासीन रहना चाहिए। उदासीन रहना का मतलब कई बार संसार में ऐसे आपके समक्ष कुछ गतिविधियां आती हैं जिसके प्रति आपको उदासीन रहना पड़ेगा। सबसे अच्छा उदाहरण मैंने किसका दिया? रोड रेज का। रोड रेज सबसे ज़्यादा, यहाँ तो मुझे आपके यहाँ Munger University में आए कुछ दिन हुए, दिल्ली में मैं देखता था कि हल्का सा टक्कर हुआ या ना हुआ हो, लोग सड़क के बीच में ही गाड़ियाँ खड़ी कर देते थे, पीछे जाम लगा हुआ, कोई लेना देना नहीं, पीछे क्या हो रहा, कौन व्यक्ति क्लास से छूट रहा है, किसकी जॉब चली जाएगी, कोई मतलब नहीं है। और ज़्यादा बोलो, अब अगर कोई ताकतवर है, बंदूक है, गोली मार देते थे, रॉड मार देते हैं। तो ये सारा क्या है? अरे ठीक है भाई, देखिए ऐसा नहीं है कि कुछ व्यक्ति जानबूझ के भी किसी गलती से कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि बार बार कोई ऐसा करेगा। कई बार किसी से टक्कर हो गई, कई बार चलते फिरते ऐसा हो जाता है, कई बार किसी से बोलने में जिह्वा स्खलित हो जाती है। आप लोग देखते हैं ना, पहले के तो और होते थे राज विराजों में, काट दो उसकी गर्दन अगर किसी ने अपशब्द कह दिए तो। नहीं, ऐसा नहीं है। कई बार आप लोग देखते हैं स्पेशली स्कूल लाइफ में, कॉलेज लाइफ में, कि वही व्यक्ति हमारा सबसे अच्छा मित्र मिलता है जिसके जिससे हमारी बनती नहीं थी, मतलब उस हमसे मतलब सहा ही नहीं जाता था, उसको देखते जो कहते हैं उदासीन नहीं रहा जाता था, मन करता था गर्दन उसकी काट दे ऐसे। लेकिन हम क्या करते हैं, उसके जिसके कारण हमको गुस्सा आता था उसकी उपेक्षा कर दीजिए, देखिए कितनी अच्छी दोस्ती हो सकती है। एक फिल्म मुझे याद आता है, स्टूडेंट ऑफ द ईयर है शायद, ये फिल्म है, हीरो हीरोइन कौन है मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने देखी थी, मुझे याद है। उसमें दिखाया गया है कि शुरू में जो दोनों हीरो है दोनों की बनती नहीं, क्योंकि कुछ गुण दोनों के नहीं मिलते थे, वो गमीर घराने का, वो गरीब घर का, लेकिन बाकी क्वालिटी मिलते थे, बाद में अच्छे दोस्त बन गए। ऐसा जीवन में होता है कि अगर आप कुछ चीज़ों की उपेक्षा करेंगे, कुछ चीज़ों के प्रति उदासीन बनेंगे, तब आप लोग भी, यानी हम सब लोग संसार में किसी भी प्रकार के अपराध से बच जाएंगे और अपराधी भी अपराध करने से बच जाएगा। लास्ट में है भाव, भावना। भावना यानी सुख दुख, मान अपमान, लाभ हानि, इसी कारण तो अपराध होते हैं। सुख किस सुख के लिए कई बार आपको दुख हो गया उसके लिए, कई बार मान के लिए, कई बार अपमान के लिए, यही सब तो है आपका। तो ये जो तप है, यानी क्या है ये तप, द्वंद्व, सब में अगर समभाव हो जाए ना, अपराध हो ही नहीं। बड़े से बड़े अपराध इसीलिए घटित होते, उसने मुझे ऐसे कर दिया, उसने मुझे मेरा ये कर दिया। अरे क्या रखा है इस दुनिया में, कौन बताता है? मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं तो दुनिया में बहुत इंजॉय करता हूँ, रोज़ इंजॉय करता हूँ, खूब खाता हूँ, पीता हूँ, पढ़ता हूँ, सोता हूँ। आप भी ऐसा कीजिए, अभी मेरे पास यही दायित्व है। लेकिन अगर आप लोग ईश्वर को ध्यान रखते हुए कि ये सारी प्रकृति जो है ईश्वर ने बनाया है और आप भी उसी ईश्वर के अंश हैं और आप परमानेंट नहीं हैं, तब आप सब में अपराध कभी उत्पन्न नहीं, नहीं होगा। ये भाव आपको रखना पड़ेगा। जब ऐसी भावना आप लोग रखेंगे तब आपके अंदर ऐसा दुर्भाव होगा ही नहीं। ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इसीलिए योग दर्शन केवल आसन प्राणायाम ही नहीं है, योग दर्शन जीवन जीने की एक विधि हम सबको प्राप्त करवाता है। और सबसे मेरा ये निवेदन है, आप लोग ये पेपर के लिए तो पढ़ें ही पढ़ें, इसके अतिरिक्त।